जय हिंद। आज हम Sahityakalp पर हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत ग्वालियर घराने के प्रसिद्ध गायक स्वर्गीय पंडित दत्तात्रेय विष्णु पलुस्कर जी का निन्यानबेवा जन्मदिवस मना रहे हैं। पंडित दत्तात्रेय विष्णु पलुस्कर जी का जन्म 28 मई 1921 में महाराष्ट्र के नासिक ज़िले में एक विख्यात हिंदुस्तानी संगीतकार पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर जी के यहाँ हुआ था। जब उनके पिता पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर जी का देहांत हुआ, उस समय वे केवल 10 वर्ष के थे और तत्पश्चात उन्हें पंडित विनायकराव पटवर्धन और पंडित नारायण राव व्यास जी ने प्रशिक्षण दिया। उन्हें पंडित चिंतामन राव और पंडित मिराशी बुआ जी ने भी प्रशिक्षण दिया। दत्तात्रेय विष्णु पलुस्कर जी की आवाज़ बहुत मधुर और सुरीली थी। उनके आलाप, उनके गाए राग का स्पष्ट रेखांकन करते थे। इसके बाद उनकी सहज शैली की तानों से सुसज्जित बंदिशें आती थी। उन्हें थोड़ी ही अवधि में राग का संपूर्ण आकर्षक चित्र प्रस्तुत करने में महारत हासिल थी। शुद्ध शास्त्रीय संगीत के अतिरिक्त वे महान भजन गायक भी थे। बीसवीं सदी के पूर्वार्ध में कुछ विलक्षण शास्त्रीय गायकों के बीच पंडित दत्तात्रेय विष्णु पलुस्कर जी की उपस्थिति कुछ अलग थी। घरानों की सांगीतिक परंपरा से भिन्न अपने पिता के मुक्तिगान में उन्होंने स्वर साधना शुरू की थी। बिना बात के कलाबाजियों और विकृति से वे बहुत दूर थे, इसलिए उनके भजन शास्त्रीयता का सुंदर निर्वहन करते हुए अपने स्वरूप में सरल है। धन्यवाद।